फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी गर्मी का सीज़न आ चुका है और सभी को एक अच्छा BRAND का, एक अच्छा रेफ्रिजरेटर का भी ज़रूरत होगा। तो इसीलिए आज हम एक ऐसा वीडियो लेकर आए हैं जो कि हमको नहीं लगता है यूट्यूब पर कोई भी बनाया होगा, क्योंकि आज हम आपको दिखाएंगे जितना भी 5 टॉप BRAND जो है उसके बारे में हम बताएंगे कि आपको कौन सा रेफ्रिजरेटर लेना चाहिए, किस रेफ्रिजरेटर में कितना फास्ट आपको आइस क्यूब बना के दे देता है। हम बोलते हैं कि हम बहुत ही फास्ट बर्फ़ बना के देते हैं, लेकिन आज हम टेस्ट करने वाले हैं कि Whirlpool, Samsung, LG, Haier, Godrej कौन सा BRAND जो है सबसे फास्ट आपको बर्फ़ बना के देता है, सबसे आइस क्यूब जमा के देता है। ये आज हम एक्सपेरिमेंट करके आपको दिखाने वाले हैं। उसके बाद आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा BRAND का आपको रेफ्रिजरेटर लेना चाहिए और कौन सा BRAND सबसे फास्ट जो है आइस क्यूब बनाता है। तो वीडियो पर अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो वीडियो पर बने रहें, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो को बनाने के लिए हम कोई भी BRAND से कोई भी पैसा नहीं लिए हैं। हम आपको जो भी जानकारी देंगे आपको सही जानकारी देंगे, जिससे आप अपना हार्ड एंड मनी जो है सही प्रोडक्ट परचेस करने पर ही इन्वेस्ट कीजिएगा। और सभी BRAND का 5 स्टार रेफ्रिजरेटर हम लिए हैं और सभी में हम एक साथ पावर सप्लाई देंगे और इसमें आइस क्यूब बना के देखेंगे कि कौन सा रेफ्रिजरेटर सबसे फास्ट जो है आपको आइस क्यूब बना के दे देता है। तो वीडियो पर बने रहे। चलिए इसमें पावर सप्लाई देते हैं, उसके बाद टेस्ट करते हैं कि कौन सा BRAND कितना समय लेता है। और चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सभी में के आइस क्यूब मेकर जो है हम निकालते हैं और सभी में हम पानी डालते हैं, वाटर डालते हैं और उसके बाद चेक करते हैं किस फ्रिज हमारा जो है, कौन सा BRAND का फ्रिज सबसे फास्ट हमको आइस बना के देता है। तो चलिए सभी में अब जो है हम पानी डालते हैं। इसमें से जो है हम आइस क्यूब निकालते हैं इसके नीचे से, ठीक है। इसमें टेप लगा हुआ है आपका नीचे। ये हो गया इसका आइस मेकर। देखिए इसमें हम पानी डालते हैं। तो देखिए इसमें हम पानी डाल चुके हैं, ठीक है, आइस क्यूब मेकर में। अब इसको हम फ्रीज के अंदर डाल देते हैं, फ्रीजर बॉक्स के जो है अंदर में हम डाल देते हैं। सैमसंग का जो है ये आपका डिजिटल फ्रीज मिलता है और सैमसंग का कहना भी है कि ये सबसे फास्ट कूलिंग करता है। तो इसको जो है हम डिफ्रीजिंग बॉक्स में डाल देते हैं। तो देखिए इस बॉक्स में इसको हम डाल दिए हैं। अब इसको जो है ऑफ कर देते हैं।
अभी तक हमने पावर सप्लाई नहीं दिया है। सभी मॉडल में जब हम डाल देंगे उसके बाद इसमें पावर सप्लाई देंगे। तो चलिए फटाफट सभी में पानी जो है हम डाल देंगे। इसमें आपका ये आइस क्यूब मिलता है। हाँ फ्रेंड्स, ऐसा वीडियो यूट्यूब पर आपको हमको नहीं लगता है किसी ने भी बनाया होगा, तो इसीलिए आज हम एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, क्योंकि सभी BRAND बोलता है कि हमारा रेफ्रिजरेटर सबसे फास्ट कूलिंग करता है, तो यही टेस्ट करेंगे आज हम। तो देखिए सभी के आइस क्यूब मेकर में हमने पानी डाल दिया। अब देखिए आपके सामने में हम सभी का जो है, तो देखिए सभी का हम जो है कूलिंग कैपेसिटी फुल कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम पावर सप्लाई देंगे। तो यहाँ पे आइए, ये देखिए कूलिंग जो है इसको हम हाई कर देते हैं। ये पॉइंट जो है पूरा फुल 6 पर डाल दिए इसका, ठीक है। ये वर्लपूल का फ्रिज है आपका, और सभी का 5 स्टार मॉडल लिए हैं, जिससे कोई दिक्कत नहीं है। इसमें तो हमको पावर सप्लाई देने के बाद, क्योंकि ये डिजिटल है सैमसंग का, और सैमसंग का बोलना भी है नॉर्मल रेफ्रिजरेटर जो सैमसंग का आता है उससे फास्ट कूलिंग करता है। तो इसको हम पावर सप्लाई देंगे, उसके बाद इसको सेटअप करेंगे। यहाँ पे देखिए ये हायर का 5 स्टार रेटेड है, और इसको भी देखिए हम फुल कर देते हैं, यहाँ से 6 पॉइंट पर डाल देते हैं। इसका कूलिंग टेम्परेचर जो है सबसे फास्ट जिस पर कूलिंग करेगा उस पर इसको सेटअप कर देते हैं। ये LG का है 5 स्टार रेटेड, इसको भी देखिए हम फुल कर देते हैं इसका टेम्परेचर 7 पर, ठीक है। और ये आपका हो गया गोदरेज का 5 स्टार, इसका भी कूलिंग जो है हम यहाँ से इसको फुल कर देते हैं, पूरा फुल। आप चलिए सभी में हम पावर कॉर्ड लगा देते हैं, उसके बाद सभी फ्रिज को हम चालू करते हैं। तो वीडियो पर आप पूरा बने रहें, जिससे आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा BRAND सबसे फास्ट कूलिंग करता है। तो वीडियो पर आप पूरा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सभी में पावर सप्लाई दे दिया है, ठीक है। सभी को देखिए इसमें पावर सप्लाई दे चुके हैं और सभी फ्रिज फुल है। इसको भी देखिए हम फुल कर देते हैं पावर कूल पर। सैमसंग का जो है ये आपका पावर कूल पर इसको डाल देते हैं। तो देखिए पावर कूल पर डाला गया, इसमें भी पावर सप्लाई हो गया। यहाँ पे देखिए इसमें भी हम पावर सप्लाई दे दिए हैं। सभी फ्रिज में हम लाइट दे चुके हैं, ठीक है। LG का, सैमसंग का, वर्लपूल का, सभी में हम जो है पावर सप्लाई दे दिए हैं, सभी को फुल कर दिए हैं। आप चलिए टाइमर जो है हम चालू करते हैं। सभी में पावर कॉर्ड दे दिए, फुल इसका फुल कैपेसिटी कर दिए। आप सभी का जो है हम टाइमर इसमें चालू करते हैं। आपको देखिए मैं अभी 0 है, इसको हम अभी स्टार्ट करते हैं अब, ठीक है। हम 1 घंटा बाद सभी फ्रिज को खोलेंगे और उसके बाद दिखाएंगे कि कौन सा BRAND आपको सबसे फास्ट जो है आइस मेकर कि आइस क्यूब बना के आपको दे देता है। तो वीडियो पर आप पूरा बने रहें, जिससे आपको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन नहीं रहे कि कौन सा BRAND आपको जो है फास्ट कूलिंग करके देता है। तो मिनट चालू है यहाँ पे सेकेंड, ये देखते हैं कितना मिनट में हमको 1 घंटा बाद हम सभी फ्रिज को खोलेंगे, ठीक है। तो वीडियो पर आप बने रहें। देखिए फ्रेंड्स, इसको जो है 60 मिनट इसमें पूरने वाला है। कंटिन्यू इसमें 60 मिनट तक हम लाइन दिए हैं। कुछ सेकेंड के बाद इसमें 60 मिनट हो जाएगा। उसके बाद ओपन करके देखते हैं किसमें बर्फ़ बना है, किसमें आइस क्यूब बना है, चेक करते हैं। और फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के बाद थोड़ा सा भी आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे 1 आवर हो गया, यहाँ देखिए 1 our timer में आपको दिख रहा है 1 आवर हो गया। अब इसके बाद जो है आपका सेकेंड चल रहा है। तो चलिए यहाँ से हम चालू करते हैं। फर्स्ट में जो है हम वर्लपूल का फ्रिज खोलते हैं, इसमें देखते हैं बर्फ़ हमारा बना या नहीं बना, ठीक है। तो देखिए वर्लपूल के फ्रिज में से हम जो है ये निकालते हैं। तो देखिए इसमें आइस क्यूब जो है, आइस क्यूब जो है बन चुका है और वो भी 1 आवर में हमको जो है आइस क्यूब दे दिया है और काफ़ी अच्छा आइस क्यूब है। लेकिन अभी भी जो है इसको कुछ समय और लगेगा इसको अच्छी तरह से जो है जमने में। तो आइस क्यूब यहाँ पे बन चुका है, देखिए ये आइस क्यूब है 1 आवर में, ठीक है।
और इस ये जो है कुछ समय और रहेगा तो हार्ड आइस क्यूब बन जाएगा। तो चलिए इसको फ्रिज में हम फिर से दोबारा रख देते हैं और इसको हम ऑफ करते हैं। आप देखिए यहाँ पे सैमसंग का जो है डिजिटल 5 स्टार, इसको ओपन करते हैं। इसमें देखते हैं हमारा आइस क्यूब बना है या नहीं बना है। तो देखिए यहाँ पे सैमसंग का जो है इसमें देखिए, इसमें कुछ में आइस क्यूब बना है, कुछ में आइस क्यूब नहीं बना है, ठीक है। कुछ में अभी तक पूरा पानी जैसा है वैसा ही आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए कुछ में जैसा पानी है पानी दिख रहा है और कुछ में आइस क्यूब बना है। जैसे एक एक को हम बाहर निकालते हैं, देखिए अभी तक ये पूरा हार्ड आइस क्यूब नहीं बना है, ठीक है। सैमसंग का जो कि फास्ट आइसिंग जमाता है और इसमें अभी तक जो है पूरा जो है बर्फ़ नहीं बना है, लेकिन नॉर्मली बन चुका है। कुछ समय और इसको हम बंद रखते हैं। अब ये देखिए हायर का 1 our ice technology के साथ आता है। चलिए इसको ओपन करते हैं हम, इसमें देखते हैं हमारा आइस बना है या नहीं बना है, ठीक है। तो देखिए इसमें भी आइस हमारा बन चुका है और इसको हम बाहर निकाल के देखते हैं इस आइस को। देखिए इसमें भी कुछ जो है, कुछ में आइस अभी भी अच्छे तरह का जो है नहीं जमा हुआ है, लेकिन कुछ जो है काफ़ी हार्ड जो है। एक हम बाहर निकाल के देखते हैं। देखिए ये आइस इसमें आपको बन चुका है, ये हायर का है 5 स्टार, ठीक है। तो चलिए इसको भी हम डाल देते हैं। अभी तक पूरा हार्ड नहीं बना हुआ है, लेकिन नॉर्मल ठीक है, इसमें भी आइस बन चुका है 1 आवर में। देखिए ये LG का 5 स्टार रेटेड, इसको हम ओपन करते हैं, इसमें देखते हैं हमारा आइस क्यूब बना है या नहीं बना है। तो देखिए इसमें भी हमारा जो है आइस क्यूब बन के तैयार है, लेकिन अभी भी हार्ड आइस क्यूब इसमें भी आपका जो है नहीं बना हुआ है, नॉर्मल आइस क्यूब बना हुआ है। इसे हम थोड़ा सा भी टच करते हैं ये पानी में हो जाता है, तो इसे थोड़ा देर और हम डाल देते हैं। यहाँ पे देखिए ये गोदरेज का 5 स्टार है, इसको ओपन करते हैं और इसमें देखते हैं हमारा आइस क्यूब बना है या नहीं बना। तो देखिए इसमें भी हमारा आइस क्यूब जो है बन के तैयार है, लेकिन इसमें भी देखिए अभी पानी है, पूरा हार्ड जो है आइस क्यूब नहीं बना है, ठीक है।
तो चलिए, लगभग जितना भी BRAND है सैमसंग, LG, higher, सभी में आइस क्यूब बन चुका है। लेकिन फ्रेंड्स कुछ समय हम और इंतजार करते हैं, इसको देखते हैं पूरा जो है हार्ड आइस क्यूब कितना समय में ये बना के दे देता है, जिससे आप थोड़ा सा भी कंफ्यूज नहीं हो कि कौन सा BRAND बेस्ट है आपके लिए, कौन किस में सबसे अच्छा आइस क्यूब सबसे फास्ट जो है आपको ठंडा करके दे देगा। तो वीडियो पर बने रहें जिससे थोड़ा सा भी आपको कंफ्यूजन नहीं हो। सभी BRAND जो है, सभी रेफ्रिजरेटर में जो है आइस क्यूब बन चुका है, लेकिन उतना हार्ड आइस क्यूब नहीं बना है। तो चलिए 20 से 30 मिनट और हम इंतजार करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि सभी में कैसा आइस क्यूब बन के तैयार हो जाता है। तो वीडियो पर बने रहें। तो देखिए friends, 1 our 31 minute, total 91 minute, 91 minutes हो चुका है। अब हम देखते हैं किसमें अच्छा बर्फ़ जो है हमारा बन के तैयार है। ठीक है, तो नंबर 1 वर्लपूल का फ्रिज खोलते हैं। ठीक है, बंद करो देखिए, तो ये वर्लपूल के फ्रिज में हमारा बना हुआ है, इसका आइस क्यूब निकालते हैं हम और देखते हैं कैसा आइस क्यूब हमको जो है तैयार है। तो देखिए, दूर रखो, ये काफ़ी अच्छा आइस क्यूब बन के तैयार है। यहाँ देखिए, काफ़ी स्ट्रॉन्ग वर्लपूल के फ्रिज में 1 आवर 31 मिनट में जो है सभी में आइस क्यूब बन के हमारा जो है तैयार हो चुका है और काफ़ी हार्ड आइस क्यूब बन के हमारा तैयार है। ठीक है, 1 आवर 31 मिनट में। अब हम दूसरा रेफ्रिजरेटर खोलते हैं जो कि आपका यहाँ सैमसंग का है। इसमें देखिए खोलते हैं, यहाँ पे टाइमिंग देख लीजिए, 1 आवर 32 मिनट। यहाँ देखिए, इसमें भी आपका आइस क्यूब बन के तैयार है। इसको हम बाहर निकालते हैं। लेकिन देखिए अभी तक सैमसंग में जो है काफ़ी अच्छा आइस क्यूब जो बनना चाहिए वो नहीं बना हुआ है अभी तक। इसमें जो है हार्ड आइस क्यूब आपको देखने को इसमें नहीं मिलेगा, नॉर्मल आइस क्यूब अभी तक इसमें आपको मिलेगा। ठीक है, तो सैमसंग में थोड़ा नॉर्मल कूलिंग कर रहा है, थोड़ा फास्ट जो है आपको इसमें बर्फ़ नहीं बना हुआ है। ठीक है, ये देखिए हायर का, इसको ओपन करते हैं, इसमें से निकालते हैं और इसका देखते हैं कि हमारा आइस क्यूब कैसा है। तो इसमें भी देखिए आइस क्यूब बन के जो है हमारा तैयार है।
लेकिन इस सब में भी उतना फास्ट जो है, उतना हार्ड जो आइस क्यूब होना चाहिए सो नहीं बना हुआ है। ठीक है, अब देखिए LG का जो रेफ्रिजरेटर है इसको ओपन करते हैं, इसमें देखते हैं हमारा आइस क्यूब कैसा बना हुआ है। ठीक है, तो ये तो टूट गया, दूसरा निकालते हैं। तो देखिए इसमें भी काफ़ी अच्छा आइस क्यूब बन के तैयार है LG में, और काफ़ी अच्छा आइस क्यूब बन के आपको इसमें तैयार है। ठीक है, देखिए आप गोदरेज को ओपन करते हैं, इसका देखते हैं हमारा आइस क्यूब कैसा बना हुआ है। हाँ कर देते हैं, रहिए ना 5 मिनट। तो देखिए इसका आइस क्यूब आपको, इसका भी काफ़ी अच्छा आइस क्यूब बन के 1 आवर 35 मिनट हुआ है, टोटल 95 मिनट्स। अब हम आपको बताते हैं कि कौन सा रेफ्रिजरेटर आपके लिए best.
तो देखिए friends,
Godrej, LG, Haier, Samsung, Whirlpool, सभी BRAND को हमने चलाया, कंटिन्यू इसमें हमने पावर सप्लाई दिया। 6:42 में इसमें हमने पावर सप्लाई दिया था और इसे 90 से 95 मिनट्स, 90 से 95 मिनट तक इसे हमने कंटिन्यू रन किया। 1 आवर में हमें जो है इसे सबको ओपन किया, ओपन करके आप सभी को दिखाए कि किस में कैसा आइस क्यूब बन के तैयार है। ठीक है, आप दिखाया जाए तो सबसे अच्छा आइस क्यूब किस BRAND का बना है, तो देखिए हमारे हिसाब से हमको सबसे अच्छा और सबसे हार्ड आइस क्यूब जो है वार्फुल में देखने को मिला है, क्योंकि इसका जो आइस क्यूब था काफ़ी स्ट्रॉन्ग आइस क्यूब था और उसके बाद सभी BRAND का नॉर्मल आइस क्यूब हमको देखने को मिला। तो थोड़ा सा फास्ट आपको जो है आइस बना के दिया है वार्फुल ने। अब हायर का बात करें तो हायर भी आपको 1 आवर में बोलता है आइस, तो ऐसा नहीं है, नॉर्मल आइस आपका बन के तैयार हो जाता है, लेकिन जो आइस होना चाहिए, हार्ड आइस होना चाहिए, उतना स्ट्रॉन्ग आइस आपको इसमें देखने को नहीं मिलता है, ना ही सैमसंग में, ना ही LG में, ना ही गोदरेज में। तो सबसे अच्छा आइस क्यूब जो बन के तैयार हुआ था वो हुआ था वार्फुल में, सबसे स्ट्रॉन्ग। और सभी में आइस क्यूब बना था, लेकिन कुछ कुछ भाग में जैसे सैमसंग में ही कुछ ऐसा था जिसमें आइस क्यूब पूरा बन के तैयार नहीं हुआ था। 90 मिनट में भी, 90 मिनट हम इसे कंटिन्यू चलाए, फिर भी कुछ ऐसा था जिसमें आइस क्यूब नहीं बना हुआ था, लेकिन लगभग सभी में आइस क्यूब बन के आपको तैयार हो गया। तो आप कोई भी BRAND लीजिए, ये समझ लीजिए आपका पानी जो है 1 आवर में ज़रूर ठंडा कर देगा, लेकिन आइस क्यूब बनाने के लिए 90 मिनट से लेके 120 मिनट आपको लेगा। अगर अच्छा आइस क्यूब बनाना है या अच्छा आपको आइसक्रीम बनाना है तो आपको 90 मिनट से 120 मिनट का समय लेगा, चाहे किसी भी BRAND का आप परचेस करें। तो थोड़ा सा फास्ट हमको इसमें देखने को मिलेगा। अब फ्रेंड्स, हमने जो वीडियो बनाया है सभी का टॉप मॉडल सैमसंग का ही डिजिटल, जो कि सैमसंग का कहना है कि नॉर्मल फ्रिज से ये फास्ट कूलिंग करता है, और इसे जो है हमने पावर कूल पर दे के चेक किया था और काफ़ी फुल जितना इसका कैपेसिटी है वो पूरा यूज हमने किया। हायर का भी पूरा फुल पर डाल के हम चेक किए, सभी BRAND का जो है पूरा जो है 100% कैपेसिटी हम यूज करने का कोशिश किए। उसके बाद हम इसको चेक किए कि किसमें कितना समय आपको लेता है बर्फ़ बनाने में, आइस क्यूब जमाने में। तो सबसे अच्छा हमको जो है वार्लपूल में लगा, थोड़ा इसका हार्ड आइस क्यूब बना और सभी का नॉर्मल लगा। आप देखिए सभी 5 स्टार फ्रिज है और लीटर भी उसी समथिंग है, 193, 183 और जो है आपको देखने को मिलेगा 189 लीटर में आपको सभी BRAND का फ्रिज देखने को मिलेगा। अब आपको कौन सा लेना चाहिए, तो लगभग सभी BRAND अपने जगह बेस्ट है, लेकिन 1 आवर में कोई भी BRAND हमको आइस क्यूब अच्छा बना के नहीं दिया, ठीक है। चाहे सैमसंग हो, LG हो, हायर हो, वर्लपूल हो, कोई भी BRAND आपको 1 घंटा में अच्छा आइस क्यूब बना के नहीं देता है। कम से कम 90 मिनट से 120 मिनट आपको अच्छा जो है आइस क्यूब देखने को मिलेगा। ये आप खुद ही डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन सा BRAND का रेफ्रिजरेटर परचेस करना चाहिए। देखिए आप जिस शहर में हैं उस शहर में देख लीजिए, आपके शहर में कोई भी BRAND का रेफ्रिजरेटर परचेस करें तो एक बार ज़रूर चेक कर ले कि वहाँ पे जो है सर्विस सेंटर है उपलब्ध या नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स इस सब का जो है बिग प्रोडक्ट होता है। तो एक बार टोल फ्री नंबर पे कॉल करके जानकारी ले लें कि आपके शहर में इसका सर्विस सेंटर उपलब्ध है या नहीं है। उपलब्ध है तो आप बिल्कुल परचेस कर सकते हैं और इसका परचेस लिंक जो है हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप बिल्कुल परचेस कर सकते हैं। हम कोई भी प्राइस इसका चेंज नहीं करने वाले हैं और सभी का 5 स्टार फ्रिज आपको हम टेस्ट किए हैं। अब फ्रेंड्स अगर हमसे कुछ बताने में छूट रहा होगा तो आप कमेंट कीजिएगा, 24 आवर्स के अंदर जो है हम आपको रिप्लाई दे देंगे। अब फ्रेंड्स एक बात और हम बताते हैं, 1 घंटा में कोई भी BRAND ने आइस क्यूब अच्छे प्रकार से नहीं बनाया, ठीक है। नॉर्मल आइस क्यूब आपको बना है, लेकिन पूरा हार्ड आइस क्यूब आपको किसी भी BRAND नहीं बना के आपको देता है, चाहे हायर हो, LG हो, सैमसंग हो, कोई भी BRAND आपको हार्ड आइस क्यूब बना के नहीं दिया है। चलिए अगले वीडियो मिलते हैं एक न्यू प्रोडक्ट के साथ। आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए होंगे, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए अगले वीडियो मिलते हैं एक न्यू प्रोडक्ट के साथ।